तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारी आज की इस वीडियो के अंदर। इस वीडियो के अंदर हम लोग सीखेंगे Tally ERP को कैसे download करना है अपने कंप्यूटर के अंदर और Tally Prime 4.0 के Latest Version को कैसे download करना है। पहले हम सीखेंगे Latest Version के बारे में, यानी Tally Prime 4.0 को कैसे हम अपने कंप्यूटर या laptop के अंदर इंस्टॉल करेंगे, और फिर हम उसके बाद सिखाएंगे आपको Tally ERP को कैसे आपको download करना है अपने कंप्यूटर या laptop के अंदर, क्योंकि हम जो अपने इंस्टीट्यूट के अंदर सिखाते हैं वो हम Tally ERP और Tally Prime दोनों को ही सिखाते हैं। तो हम अपने स्टूडेंट्स के लिए दोनों ही tally को यहाँ पे download करना सिखाएंगे कि उनको अगर ऑनलाइन अपने कंप्यूटर या laptop के अंदर Tally Prime को इंस्टॉल करना है तो आपको किस तरीके से करना है। तो हेलो दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त कृष्णा और आज हम बात करने जा रहे हैं Tally Prime के बारे में। और आज से हम शुरू कर रहे हैं Tally Prime की ऑनलाइन क्लासेस, जो कि दोस्तों आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर मिल जाएगी। दोस्तों इसके बारे में आपको ज़्यादातर इन्फॉर्मेशन आप चाहें तो चैनल की प्लेलिस्ट में जाकर Tally Prime 4.0 की पूरी वीडियोज़ को आप देख सकते हैं। आज से हम यहाँ शुरू कर रहे हैं Tally Prime की पहली क्लास, जिसमें आज हम सीखेंगे Tally Prime 4.0 यानी कि बिल्कुल Latest Version के बारे में, जो हम दोस्तों अपने कंप्यूटर या पीसी के अंदर कैसे हम यहाँ पर इंस्टॉल कर सकते हैं और इसके लिए आपको क्या-क्या रिक्वायरमेंट पड़ सकती है। तो देखिए दोस्तों, हम आते हैं अपने कंप्यूटर स्क्रीन पर। हमने देखिए यहाँ पे सबसे पहले हमें यहाँ पे गूगल पे आना है और गूगल पे आके हमें यहाँ पे लिखना है Tally Prime. तो हमने Tally Prime लिखा। अब देखिए यहाँ पर सबसे पहले आपको वेबसाइट मिलेगी Tally solution dot com. यहाँ पे देखेंगे आप दोस्तों तो आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा Tally Prime 4.0 best business management software in India. तो हम इस पर क्लिक करते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे कुछ इस तरीके का इंटरफेस आपके सामने आ जाएगा। अब आपको क्या करना है, आपको जाना है download पर। तो जैसे आप download पर क्लिक करेंगे यहाँ पे आपके सामने आएगा Tally Prime 4.0, यहाँ पे download लिख रहा है। अब देखिए दोस्तों, आप यहाँ पे इसको download तो कर लेंगे, लेकिन आप में से बहुत सारे लोगों के कंप्यूटर के अंदर ये यहाँ पर नहीं चलेगा। आ, अगर आपके कंप्यूटर या laptop के अंदर windows 10 है या 11 है तो आपको कोई दिक्कत और कोई सोचने की बात नहीं, आप इसको डायरेक्टली download करके इंस्टॉल कर पाएंगे। लेकिन अगर आपके कंप्यूटर या laptop के अंदर windows 7 है तो windows 7 आपकी 64 बिट की होनी चाहिए, तभी आप इसको यूज कर पाएंगे। अब ये आप कैसे चेक करेंगे अपने कंप्यूटर के अंदर, तो चलिए मैं आपको बताता हूँ। तो देखिए सबसे पहले आपको कंप्यूटर पे आना है और अपने कंप्यूटर पर राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टी को चेक करना है। जैसे आप अपने कंप्यूटर राइट क्लिक करके इसकी प्रॉपर्टी को चेक करेंगे तो यहाँ पे आपको आपकी विंडो देखने को लिए मिलेगी। और जैसे आप देखेंगे नीचे तरफ कॉन्फ़िगरेशन में, तो जहाँ पे आपकी windows 7 होगी वहाँ पर लिख रहा होगा, यहाँ पे देखिए 32 बिट या 64 बिट आपके सामने लिखा होगा। अगर ये 64 बिट की आपकी विंडो है तो, तो आप इसको यूज कर पाएंगे, लेकिन अगर आपकी 32 बिट की है तो आप इस सॉफ्टवेयर को यूज नहीं कर पाएंगे। तो हम इसको मिनिमाइज करते हैं और हम यहाँ पे आप Tally को download पर क्लिक करते हैं और जैसे ही हम यहाँ download पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे आपका Tally Prime का जो Latest Version है यानी Tally Prime 4.0 आपके सिस्टम के या laptop के अंदर download होना शुरू हो जाएगा। बहुत ही छोटा सॉफ्टवेयर है, केवल 43 MB का है यानी 42.4 MB का है। तो हम इसको download होने देते हैं और फिर हम आपको बताते हैं किस तरीके से हम इसको इंस्टॉल करेंगे। जब तक आपको दोस्तों वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि आपको Tally Prime के बारे में और भी बहुत कुछ सीखने को मिलता रहे। देखिए यहाँ पे हमारा इंटरनेट कनेक्शन हो गया, तो हम इसको एक बार रिज्यूम कर लेते हैं। तो देखिए हमारा सॉफ्टवेयर ऑलमोस्ट यहाँ पे डन हो चुका है। अब देखिए यहाँ से हम इसकी download फाइल पर क्लिक करते हैं और देखिए यहाँ पे हमारे पास Tally Prime का download Version यहाँ पे आ चुका है। अब Tally Prime यहाँ पे download तो हो गया, अब इसको इंस्टॉल कैसे करना है, तो आप इस पर राइट क्लिक करिए और यहाँ पे जाइए रन इन एडमिनिस्ट्रेटर पे, इस पर क्लिक करिए।
और यहाँ पे आपके सामने यस या नो का मैसेज आएगा तो आपको यस कर देना है। तो थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगेगा, थोड़े टाइम के बाद ये ऑटोमेटिकली यहाँ पे रन होकर आपके सामने आएगा। तो देखिए यहाँ पे हमारे सामने आ रहा है Tally Prime 4.0 और Tally ERP 6.3। हमारे पास यहाँ पे दो वर्जन पहले से ही इसके इंस्टॉल है। अब यहाँ पे क्या है, हमें Tally Prime को न्यू वर्जन अब इसका इंस्टॉल करना है, तो हम यहाँ से इंस्टॉल न्यू पे क्लिक करेंगे। अगर आपके सामने अपडेट का ऑप्शन आ रहा है, यानी अगर आपके सिस्टम के अंदर पहले से ही Tally Prime 3.0 है और अगर आप चाहते हैं कि 3.0 को ये 4.0 में कन्वर्ट कर दे तो आपको अपडेट का ऑप्शन मिलेगा, आप वहाँ से अपडेट कर सकते हैं। तो फिलहाल मैं इसको इंस्टॉल न्यू पे क्लिक करता हूँ। अब देखिए यहाँ पे हमारे सामने ऑप्शन आ गया इंस्टॉल का, हम यहाँ इंस्टॉल पे क्लिक कर देंगे। तो देखेंगे आप, देखिए हमारे पास Tally Prime यहाँ पे download होना शुरू हो चुका है। हालांकि मैं Tally Prime को पहले से अपने सिस्टम में इंस्टॉल कर चुका था, लेकिन आपको सिखाने के लिए मैं यहाँ पे फिर से बता रहा हूँ। अब देखिए स्टार्ट Tally Prime, हम इस पर क्लिक कर देंगे। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे आप देखेंगे Tally Prime का इंटरफेयर कुछ इस तरीके का आपके सामने आएगा। और देखिए यहाँ पे आपके सामने अलाउ का ऑप्शन आ रहा है, आपने अलाउ करिए, आपके सामने आपकी Tally यहाँ पे इंस्टॉल हो चुकी है। अब ये क्या है, आपका ट्रायल वर्जन है, यानी आप इसको फ्री में यूज करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पे ट्रायल इन एजुकेशन मोड पर क्लिक कर देना है और Tally Prime यहाँ पे आपके सामने यूज होने के लिए तैयार है। आप इसमें क्रिएट पे जाके अपनी लेजर वाउचर वगैरह बना सकते हैं, या आपको किसी में ऑल्टरिंग करनी है तो आप नीचे आकर ऑल्टर कर सकते हैं। बहुत सारे फीचर्स हैं दोस्तों इसके अंदर जो कि आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। तो I hope दोस्तों आपको Tally के बारे में, अगर आपको Tally 4.0 को download करना था अपने कंप्यूटर के अंदर तो आप download कर चुके होंगे और download करने का तरीका भी आपको यहाँ पे आ चुका है। तो अब Tally के प्राइम के बारे में अब हम अगली वीडियो में सीखेंगे दोस्तों, Tally Prime के जितने भी F11 के फीचर्स हैं इन सभी को आपको कैसे यूज करना है, किस फीचर्स का क्या यूज है, स्टेप बाय स्टेप आपको सारी क्लासेस में सिखाया जाएगा। मोस्टली दोस्तों एक महीने के अंदर अंदर हम Tally Prime के पूरे के पूरे सॉफ्टवेयर को हम यहाँ पे खत्म कर देंगे और एक महीने के अंदर आपको एक अकाउंटेंट बना देंगे कि फ्री ऑफ कॉस्ट आप दोस्तों Tally Prime यहाँ पे सीख पाएंगे। तो अब हम चलिए चलते हैं यहाँ पे Tally ERP को download करना सीखते हैं कि Tally ERP को हमें किस तरीके से download करना है। तो हमें सबसे पहले उसी अपनी वेबसाइट पर आ जाना है जो अभी हमने यूज करी थी। तो देखिए हमारे पास Tally Prime यहाँ पर download के लिए आ ही रहा है। आपको इसको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। तो जैसे आप नीचे तरफ स्क्रॉल करेंगे यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा प्रीवियस वर्जन, आप इस पर क्लिक करेंगे। जैसे आप प्रीवियस वर्जन पर क्लिक करेंगे यहाँ पे देखेंगे आपको Tally Prime रिलीजिंग डेट आ रही है। इसको आपको नीचे तरफ स्क्रॉल करना है। अब आपको क्या चाहिए, Tally ERP चाहिए। तो Tally ERP के वर्जन को आपको download करना है तो आपको नीचे तरफ आना है। यहाँ पे आप देखते जाएंगे नीचे तो देखिए अब यहाँ पे Tally ERP release date आ रहा है 6.6.3 जो कि 13 जुलाई 2020 को यहाँ पे अपडेट किया गया था। आप इस पर क्लिक करिए और अपने सिस्टम के अंदर इंस्टॉल कर सकते हैं ईजिली। देखिए हमने यहाँ पे क्लिक किया और ये देखिए Tally ERP का वर्जन भी हमारे सिस्टम के अंदर download होना यहाँ पर शुरू हो गया है। तो I hope दोस्तों आपको समझ में आ चुका होगा Tally ERP और Tally Prime को कैसे आप अपने कंप्यूटर या laptop के अंदर ईजिली यहाँ पर download कर पाएंगे। तो चलिए हम आपसे मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में। अगली वीडियो में हम यहाँ सीखेंगे F11 और F12 के फीचर्स कैसे आपको यूज करने हैं Tally के अंदर। तो आज के लिए इतना ही। नमस्कार दोस्तों, वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि आपको इसी तरीके की और भी इन्फॉर्मेटिव वीडियो चैनल पर सीखने को मिलती रहे।